नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे एकांकी किसे कहते हैं। इससे संबंधित प्रश्न मध्य प्रदेश की बोर्ड व लोकल परीक्षाओं में तथा hindi साहित्य से संबंधित परीक्षाओं में पूछे जाते हैं दोस्तों, इसलिए आपको ये वीडियो ध्यानपूर्वक देखना चाहिए। तो हम देखते हैं एकांकी किसे कहते हैं। एकांकी गद्य की लोकप्रिय विधा है। यानी दोस्तों, एकांकी गद्य साहित्य की एक लोकप्रिय विधा है। गद्य की ये प्रमुख विधा में से एक है दोस्तों। एकांकी एक अंक का नाटक होता है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। एकांकी एक अंक का नाटक होता है, जबकि ए, जबकि नाटक में बहु अंक होते हैं। अब एकांकी की जरूरत क्यों आन पड़ी, तो हम देखते हैं आज के व्यस्त जीवन में, आज का जो दौर है दोस्तों वो व्यस्त है बिल्कुल, मानव के पास समय नहीं है, इसलिए मानव कम से कम समय में मनोरंजन चाहता है। वो बड़ी-बड़ी कहानियां ना पढ़कर, बड़े-बड़े नाटक ना पढ़कर छोटी लघु लघु कहानी चाहता है, समझे। अतः ऐसी विधा की कामना करता है जो अपने लघु कलेवर द्वारा मानव की ज्ञान पिपासा और मनोरंजन की भूख को शांत कर सके। यानी कि मानव के पास समय नहीं है, इसलिए वो चाहता है कि छोटे से डिब्बे में भांति भांति के भांति भांति का इंद्रधनुष हमें देखने को मिल जाए। तो एकांकी इसी भूख को शांत करने का सर्वश्रेष्ठ साधन है। एकांकी इस लक्ष्य की पूर्ति का सर्वश्रेष्ठ साधन है दोस्तों। वो अपने छोटे से कलेवर में, यानी कि लघु कलेवर में बहुत सारा भंडार समेटे हुए हैं। डॉक्टर रामकुमार वर्मा के अनुसार एकांकी परिभाषा देखते हैं हम। एकांकी में एक ही घटना होती है, वह नाटकीय कौशल से कौतूहल का संचार करते हुए, यानी कि उसमें नाटकीय संचार होता है, तो नाटकीय कौशल से कौतूहल का संचार करते हुए चरम सीमा तक पहुंचती है, यानी कि उसमें कौतूहल होता है, आश्चर्य होता है उसमें, उसमें कोई गौण प्रसंग नहीं होता है। जैसे नाटक में तो आधिकारिक घटना के साथ गौण प्रसंगों की कथाएं भी आती हैं, जबकि इसमें कोई गौण प्रसंग नहीं होता है, इसमें सिर्फ एक आधिकारिक घटना होती है। पात्र सीमित होते हैं, कथा भी स्पष्ट और कौतूहल से युक्त रहती है, यानी कि जो एकांकी कथा होती है वो कैसी होती है दोस्तों, जिज्ञासापूर्ण होती है। इसमें विस्तार के लिए अवकाश नहीं होता। एकांकी में क्या होता है दोस्तों, घनत्व होता है, जबकि नाटक में क्या होता है, विस्तार फैलाव होता है। एकांकी का प्राण तत्व संघर्ष होता है, यह ध्यान रखना है आपको। एकांकी का प्राण तत्व संघर्ष होता है, जबकि नाटक का प्राण तत्व क्या होता है, रंगमंचीयता। इसमें संघर्ष होता है, द्वंद्व होता है पात्रों के मध्य बहुत तीव्र गति से।
hindi साहित्य में एकांकी सम्राट कौन कहे जाते हैं? डॉक्टर रामकुमार वर्मा। उन्होंने आधुनिक एकांकी को एक नई दिशा प्रदान की है। उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, पसंद भी आया होगा। hindi की प्रथम एकांकी है दोस्तों एक घूंट, जिसके रचयिता है जयशंकर प्रसाद। धन्यवाद।